वेरिफिकेशन देखो हेडिंग ही दे रखी है वेरिफिकेशन ऑफ एसेट्स, ठीक है। इसको आप एसेट की जगह लिख लो एसेट एंड लाइबिलिटीज, ठीक है। वेरिफिकेशन ऑफ एसेट में भी आप लिख लो एसेट एंड, यहाँ पे भी देखो मैं कह रहा हूँ ना, ये आपकी बुक में चीज़ें सही से नहीं दे रखी यार, तो इसीलिए इसमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है आपको कंटेंट सही से प्रोवाइड करने के लिए। जो नेक्स्ट की दो तीन क्लासें होंगी ना वो आपकी बुक में नहीं है, मैं दोबारा बता रहा हूँ, जो मैंने बुक आपको रेफर करवाई है उसमें भी नहीं है, यानी जो बाहर टीचरों की बुक्स हैं उसमें भी नहीं है और आपकी du की बुक में भी नहीं है, बट उसके क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो ध्यान रखना नेक्स्ट की क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हर किसी के लिए, bcom का हो, bcom ऑनर्स का हो, सीए का हो, कोई बच्चा हो, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी नेक्स्ट की दो तीन क्लासें। और उसके बाद हमारा ऑडिट, ऑडिट वाला पार्ट खत्म भी हो जाएगा। Just, just a good news, good news for you guys. चलो देखो, मीन्स ट्रुथ प्रूविंग और confirming the truth. Verification is process by, uh, by which the auditor satisfy himself by actual inspection. कैसे अपने आप को सेटिस्फाई कर लेगा कि जो मेरे पास बिल है उसका एक्चुअल इंस्पेक्शन करके देख लूँ। इंस्पेक्शन करना मतलब जाके उसको देखना एक्चुअल में कि वो चीज़ है कि नहीं है। यानी डेटर है तो डेटर को बैलेंस देखना, डेटर वाले से पता करना कि हाँ भाई तेरे अकाउंट में इतना ही है ना। अगर कोई फिक्स एसेट्स है तो जाके देख लेना, हाँ भाई फिक्स एसेट पड़ा हुआ है ना, खरीदा था हमने दस लाख का, फैक्ट्री में पड़ा हुआ है ना दस लाख का एसेट, हाँ भाई हमने अपनी आँखों से देख लिया। ठीक है दोस्त, यानी by actual inspection as to किस चीज़ क्या क्या चीज़ देखने के लिए, एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता, यानी वो एसेट पड़ा है कि नहीं पड़ा, उसकी ऑनरशिप किसकी है, यानी वो कंपनी के नाम पे ही तो एसेट लिया गया है ना, ऐसा तो नहीं कंपनी के डायरेक्टर के नाम पे लिया गया है। जैसे भी है वो चीज़ चेक करना कि किसके नाम पे है हमारी कंपनी में एसेट, उसकी वैल्यूएशन करना, एक्यूरेसी देखना। वैल्यूएशन देखो आपको आपके लेवल पे कम समझ में आएगा। वैल्यूएशन करना मतलब कई बार हम एसेट की वैल्यू भी ऊपर नीचे करते हैं। सर ऐसा कैसे हो सकता है, हमने दस लाख का एसेट खरीदा तो अगले साल डेप्रिसिएशन लगा के मान लो बीस परसेंट का डेप्रिसिएशन लग रहा है तो अस्सी परसेंट तो बचेगा, इस साल आठ लाख बचेगा। तो क्या हम इसको वैल्यू क्या करें? कई बार बच्चों होता क्या है, हमें वैल्यूएशन करवानी पड़ती है, एसेट की वैल्यू बढ़ भी सकती है घट भी सकती है। सर ऐसा क्या होता है, ऐसा कब होता है? देखो ये कोई बस समझाएगा नहीं, बट फिर भी मैं बता देता हूँ आपको। <clears throat> जब आप कंपनी किसी को बेच रहे होते हो स्पेसिफिकली तब होता है ये, ठीक है, या मर्ज कर रहे होते हो, दो कंपनियाँ मिलकर एक कंपनी बन रही होती है, मर्जर एंड एक्विजिशन सुन, सुना होगा आपने, एमलगमेशन।
उन केसेस में वैल्यूएशन होती है कि आज की डेट में इस असेट की, ये एसेट मेरे पास पड़ा हुआ है, अगर इस एसेट की आज की डेट में मेरे पास पड़ा हुआ है ये, मान लीजिए ये कैलकुलेटर सौ रुपये का, लेकिन ये पुराने ज़माने का कैलकुलेटर है, बहुत बढ़िया चलता है ये, आज भी इसमें अच्छा हार्डवेयर डला है, तो आज मैं बेचने जाऊँगा तो मार्केट में कोई भी इसे साढ़े तीन सौ रुपये का ले लेगा। तो बुक्स में तो तीन सौ का पड़ा है और यहाँ एक्चुअल में कितना है, साढ़े तीन सौ का, साढ़े तीन सौ का हम बेच सकते हैं, तो हम इसकी वैल्यू बढ़ा भी सकते हैं अपनी बुक्स में। ठीक है, इतना होता है, इतना जानकारी बहुत है आपके लिए। वैल्यूएशन, एक्यूरेसी, ये सारी चीज़ें देखना, वही डॉक्यूमेंट में देखना, दस लाख का सेट है तो दस लाख का ही होना चाहिए, कौन से डेट को ख़रीदा है, जो चीज़ें मोटा मोटा हम vouching में करते हैं ना वो चीज़ें यहाँ भी देखते हैं। बस यहाँ पे क्या करते हैं हम क्रॉस वेरीफाई करते हैं अपने एक्चुअल एग्जिस्टेंस ऑफ एसेट से, यानी उस एसेट को देख के आते हैं कि हाँ भाई सच में चीज़ पड़ी है कि नहीं पड़ी। ठीक है, अब इसी चीज़ को आप इसका आ, देखो, यही सारे पॉइंट आप इसकी डेफिनेशन में भी लिख सकते हो, ये आप नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, आपको ये वर्ड याद रहना चाहिए, E O P C U V, existence, ownership. Existence मतलब कि एसेट एग्जिस्ट कर रहा है एक बुक्स में और साथ में पड़ा हुआ है फैक्ट्री में। ऑनरशिप, एसेट कंपनी के ही नाम पे है कि नहीं है। पोजेशन, कई बार क्या होता है एसेट का बिल नहीं कटा होता लेकिन एसेट हमारे पास आता है, पोजेशन आ जाती है। जैसे होता है ना मकान खरीदता है कोई इंसान, कई बार पोजेशन मिल जाती है लेकिन वो एग्रीमेंट और वो पेपर वादे बन रहे होते हैं। चार्ज, चार्ज मतलब, चार्ज मतलब दोस्तों होता है कि एसेट को गिरवी रख के कोई लोन तो नहीं उठाया हुआ है, या एसेट को गिरवी रख के कुछ और स्टॉक तो नहीं उठाया हुआ है, या कुछ भी करा हुआ है, यानी गिरवी रखना, मोटा मोटा आपके समझने के लिए गिरवी रखना, कहीं एसेट को गिरवी तो नहीं रख रखा किसी चीज़ के लिए। यूज़, उसका यूज़ हम ही कर रहे हैं कि कोई और कर रहा है, और वो बिजनेस पर्पज़ के लिए हो रहा है कि नहीं। वैल्यूएशन, वही वैल्यूएशन जो मैंने आपको ऊपर समझाई, ठीक है, ये वही है सारी चीज़ें। अब इसके ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यार सीधी सी बात है, कोई भी चीज़ को चेक करना है क्या ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं, यही हो सकता है ना कि सही से उसको एंट्री करी हुई है कि नहीं करी हुई, सही से रिकॉर्डिंग की हुई है कि नहीं की हुई, एंट्री सही मारी है कि नहीं मारी, यही सारे ऑब्जेक्टिव हैं। तो वही सारे ऑब्जेक्टिव यहाँ भी हैं। वेरिफिकेशन में आप क्या देखोगे, true and fair view of financial position, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑनरशिप, यही सारी चीज़ें भी तो आप चेक करोगे ना यार एक तरह से, ऑनरशिप देखोगे।
एग्जिस्टेंस, देखो एग्जिस्टेंस आ गया, whether asset are free from charge, assets पे फ्री फ्रॉम चार्ज है कि नहीं है, उसे गिरवी रखा है कि नहीं रखा। To ensure the arithmetic accuracy, दस लाख का सर दस लाख का दिखाया ना, बारह का तो नहीं दिखा दिया, ठीक है। इस पॉइंट को मैं थोड़ा सा और इलेबोरेट कर दूं, हमारा कहीं ज़्यादा समय तो नहीं जा रहा, चलो जल्दी से कर देता हूँ। अरिथमेटिक एक्यूरेसी, कई बार जैसे होता है ना कि हमने वैल्यूएशन बढ़ा दी एसेट की, साढ़े तीन सौ कर दी, अब साढ़े तीन सौ पे डेप्रिसिएशन लगाएंगे कि सौ पे लगाएंगे, साढ़े तीन सौ पे ही लगेगा। ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी कैलकुलेशन होती है जो आप ए एस में पढ़ते हैं या फिर पढ़ेंगे कल को जाके, सीए वाले बच्चे तो पढ़ेंगे ही, और आपके वैसे आगे कोर्स में आएगा ए एस, आप कभी पढ़ोगे तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, वहाँ पे वैल्यूएशन के तरीके दे रखे हैं और ये भी दे रखा है कब कब क्या क्या चीज़ें आप चेंज कर सकते हो रिकॉर्डिंग में, ठीक है। एसेट कई बार आपको कम करना पड़ता है, मार्केट के हिसाब से कई बार बढ़ाना पड़ता है, तो एसेट में दे रखा है, ओ सॉरी इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में दे रखा है कि चीज़ों को, एसेट को वैल्यू कैसे करना है। उस केसेस में क्या होता है, आप कैलकुलेशन भी चेक करते हो कि सही से तो वैल्यूएशन लगाई है कि नहीं लगाई, मार्केट में साढ़े तीन सौ का ही था ये एसेट कि नहीं, कहीं मार्केट में हो सिर्फ ये सौ की जगह दो सौ का और आपने साढ़े तीन सौ पहुँचा दिया, ठीक है। अब main one of the main point, difference between vouching and verification. आपने अलग अलग तो समझ लिया, अब इकट्ठा सोचोगे तो दिमाग में आएगा कि एक ही जैसा है, लेकिन एक जैसा नहीं है। नेचर देखो, पहला point nature, vouching examine entries related to transaction recorded in the books of account. Simple सी बात है, vouching में जो एंट्री हुई है उसको उसके बिल से चेक कर लो बस। वेरिफिकेशन कहता है एसेट और लाइबिलिटी को एग्जामिन करना जो कि बैलेंस शीट में पड़े हुए हैं। ये बेसिक डिफरेंस जो हमने पढ़ा था, यानी ये एक काम होता है पी एंड एल के आइटम से और ये वेरीफाई करता है जनरली एसेट और लाइबिलिटी के आइटम को, बैलेंस शीट के आइटम को, ठीक है। बेसिस अगेन इसमें सिर्फ हम डॉक्यूमेंट देखते हैं, डॉक्यूमेंट यानी बिल्स देखते हैं, ठीक है। इसमें हम फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं, यानी जो भी हमारा बिल है उसको जाके हम फैक्ट्री में भी देखते हैं, फिजिकली जाके एग्जामिन करते हैं, ठीक है। टाइम ट्रांजैक्शन, इसको हम जनरली vouching क्या करते हैं, हर पूरे साल चलती रहती है, पूरे साल हम देखते रहते हैं, हाँ भाई वाउच क्या हुआ, कितना एक्सपेंस हुआ, कितने बिल आए, इस महीने कितने बिल आए, उस महीने कितने बिल आए, इस बार कितनी सेल्स हुई, उस बार कितनी परचेज हुई, ये पूरा साल चलता है। और वेरिफिकेशन कब चलता है, at the end of the year. Sir ऐसा क्यों? दोस्त एक बार बताओ, बैलेंस शीट बनती कब है? बैलेंस शीट साल का लास्ट में तो बनती है, पहले थोड़ी चेक कर लोगे आप।
सब कुछ हो हो आने के बाद इकतीस मार्च को जो बैलेंस बनता है उसी को चेक करते हैं। तो balance sheet item, balance sheet बनती ही लास्ट में है, तो लास्ट में ही तो वेरीफाई करेंगे हम, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है। Scope, it has no concern, इसमें वैल्यूएशन की कोई ज़रूरत नहीं है। देखो वैल्यूएशन हमने पढ़ा था ना बहुत इलेबोरेट करके, इसमें कोई वैल्यूएशन की ज़रूरत नहीं होती। यार आपने चाय पी, आपका स्टाफ का खर्चा है, चाय पी, रेंट है, ठीक है, प्रिंटिंग का खर्चा है, रेंट है, स्टाफ वेलफेयर है, दिवाली को गिफ्ट दिया, इन सब की आप वैल्यूएशन थोड़ी कराओगे कि हाँ भाई मैंने चाय पिलवाई है, मेरे डेली के एम्प्लॉय की चाय का खर्चा इतना हो जाता है, इसकी वैल्यूएशन करो। इन सब चीज़ों का वैल्यूएशन नहीं होता, एक्सपेंसेस का वैल्यूएशन नहीं होता, <clears throat> एसेट और लाइबिलिटी का वैल्यूएशन होता है, ठीक है दोस्त। Personnel, the task of vouching is done by junior. Generally vouching जो है ना छोटी चीज़ होती है, वो जूनियर लोग करते हैं। होता है ना, जैसे जो मैंने बताया था टीम जाती है ऑडिट करने, ऑडिटर की पूरी टीम जाती है ऑडिट करने, तो जो नया नया स्टाफ होता है, जो नया नया ज्वाइनिंग होता है, उसको जनरली vouching थमा देते हैं। हम भी जब ट्रेनिंग पे गए थे ना, स्टार्टिंग में सीए की ट्रेनिंग होती है, आर्टिकलशिप, तो पहले दूसरा दिन ना हमें क्या करा, एक सेल्स की, सेल्स की बुक पकड़ा दी और एक परचेज की और एक एक्सपेंस की बुक पकड़ा दी। बुक मतलब फाइल पकड़ा दी इतनी मोटी मोटी, और टैली दे दिया और बोला चेक करो इसको, हर बिल चेक, हर बिल खोल के हमने देखा इसकी एंट्री हो रखी है कि नहीं हो रखी, ठीक है। और जो ये वाला, ये थोड़ी बड़ी चीज़ होती है यार। अब मान लो दस लाख का एसेट है, बीस लाख का, पचास लाख का, दो दो करोड़ का, दस दस करोड़ का एसेट भी आता है, बड़ी बड़ी मशीनरियाँ, जो बहुत कम बता दिया मैंने, बहुत महंगे महंगे आता है। तो वो जो एक्सपीरियंस बंदा होगा, ठीक है, देखो इसमें क्या लिखा है, verification is done by auditor himself, यानी ऑडिटर जो मेन बंदा होगा, जो मेन सीए होगा, वो खुद करेगा, ठीक है। यानी ये जूनियर स्टाफ करता है, सीनियर स्टाफ कर सकता है, आप ऐसा भी लिख सकते हो। जूनियर यहाँ पे लिख दो आप, चाहे समझने के लिए आप लिख सकते हो अपने पेपर में भी, कोई दिक्कत नहीं है, सीनियर स्टाफ, ठीक है। Test of detail, vouching include test of details of transactions, verification mean test of detail of balances. इसमें vouching में हम ट्रांजैक्शन, जितनी एंट्री हुई एक एक ट्रांजैक्शन चेक करते हैं, और इसमें हम बैलेंसेस जो लास्ट में ट्रांजैक्शन सारे हो हुआ के बच जाएं, उसके बैलेंस जो बच जाए लास्ट में, ठीक है, वो चेक करते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल लिया था यहाँ पे, ये वाला एग्जांपल लिया था ना डेटर का, इसको हमने पंद्रह बिल, पंद्रह सेल करी साल में, किसको, अमन को। जो पंद्रह सेल करी यानी पंद्रह बिल काटे, इन पंद्रह बिलों को चेक करना is vouching. और इन पंद्रह बिलों में से उसने पाँच लाख हमें पैसा दे दिए, ये पाँच आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं यहाँ लिखता हूँ पाँच लाख, पाँच लाख दे दिए इसने, हमें पेमेंट कर दिया, दस लाख का अभी भी हमारी बैलेंस शीट में खड़ा है इसका बैलेंस। तो सब कुछ होने होने के बाद जो बैलेंस यानी बैलेंस जो बच गया दस लाख, इसको चेक करना is verification, इसको चेक करना वेरिफिकेशन होता है, और इन पंद्रह बिल को चेक करना क्या होता है? vouching. ठीक है दोस्तों, बस इतना सही था। तो I hope सबको समझ में आया होगा अच्छे से, पढ़ के आना। नेक्स्ट क्लास में हम जल्दी से रिवाइज कर लेंगे और अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय।